Hello friends and welcome to the exams made simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 27th of March 2021 27 March 2021 का the Hindu newspaper analysis शुरू करेंगे शुरू करने से पहले आज ये सवाल देख लेते जिनके जवाब आपको देने है पहला सवाल है सतकोशिया टाइगर रिजर्व is located in which are the following states सतकोशिया टाइगर रिजर्व इनमें से कौन से states में located है options आर A. Madhya Pradesh, B. 36 गड़, C. Maharashtra या D. Urisa question number 2 is Sugaru Strait Sugaru Strait is connecting which is the following इनमें से किसको connect करता है Sugaru Strait options आपके सामने है East China Sea and Yellow Sea Sea of Japan and Pacific Ocean Sea of Okhotsk and Bering Sea South China Sea and Philippines ठीक है ना तो आपको बताना है this is the second question, question number 3 is who among the following are eligible for postal ballot under the conduct of elections amendment rule 2020 इनमें से postal ballot के लिए कौन कौन से के टेगरीज allowed है in the conduct of elections amendment rules 2020 options are overseas citizens overseas electors then senior citizens above 80 years of age, COVID-19 suspects and affected persons persons with disability flagged in the electoral rule which of the following are using the which of the following are correct select the correct code 1 and 3 only 3 and 4 only 2, 3 and 4 only all of the above so these are the 3 questions for you today I hope you will try to answer these questions in the comment section below now let's see the today's map आज का जो मैप मैने लिया है वो है मौरेन इंपाइर का the map of मौरेन इंपाइर यहना दिस अनदर थिंग जो की थोड़ा आपको extent बताएगा मौरेन इंपाइर की which was the main capital which were the pillar edicts which were the major rock edicts यह सारी चीज़े में आपको थोड़ा थोड़ा बताना जाता हूँ तो यहां पर पूरा का पूरा जो यह रीजन है यह आपका मौरेन इंपाइर की रीजन है साओथ इंडिया में देखो ग्रीन वाले पार्ट को छोड़ करके जहां तक है वो पूरा मौरेन एंपार के एक्स्टेंट था नौर्थीस रीजन में भी यहां पर देख रहा है आपको यहां पर देख रहा होगा तो उपर सब से उपर देखो आप यहां पर लब्पका रानी घाट और शाहबाज गढ़ी शाहबाज गढ़ी जो था वो यकापका major rock addict फिर यहां पर आपको देखो कलसी दिख रहा है यहां पर देख रहा है इसわか है देली के जस्ट उपर तो कलसी वाला रीजन भी जो आपका है वो major rock addict नेघली टोपारा जो है वो आपका pillar redicth है and that is the Ashokan pillar redicth then Delhi mirad भी एक Ashokan pillar redicth है फिर Delhi जो इंदरप्रस थे इंदरप्रस रिजन इस एनदर सिटी इंपॉर्टन देखो यहां पर इंदरप्रस थे ना डेली की इंदर डेली में इंदरप्रस दूस्तर में नाम चलता था ठीक है फिर यहां पर यहां पर दिखरा होगा बैरेट मतुरा संकशिया स्रावस्तियन अहिछत्र यह सारे नाम याद रखना क्या होता देखो कैसे question पूछ सकता है अब directly आपको map में marking तो नहीं देगा लेकिन map में extend दे सकता है कि इनमें से कौन सा जो map है वो exactly represent करता है आपके Moran Empire को तो यह Moran Empire का shape थोड़ा अगर आप देख लेंगे तो आपको याद रहेगा यह अहिछत्र जो लिखा हो ना अहिछत्र यह अधर से एक important city थी और यह उत्तर प्रदेश में लाई करती है तो थोड़ा थोड़ा आइडिया में जैसे अहिछत्र कहां पर यह उत्तर प्रदेश में लाई करता है फिर देखो नेपाल वाला रिजन है नेपाल से लेकर कि भीहार नीचे तक देखो तो उपर लुमिनी आ रहा है तो जैसी नौर्थ सूर्थ अरेंज करने के लिए बता सकते कि रंपुर्वा लॉरिया नंदनगर लॉरिया नंदनगर बहुत जादा फेमस है बहुत जादा आगर लॉरिया नंदन गर्द says आपको यह भी आद रखना है वहार में जगे है और यहां पर भी लॉरिया नंदन करद में आपका एकस्तूपा वहां यहां पर आपका सारनात ऑठार आ पिञार पोर्त लॉरियन नंदनगड is also important यहाँ पे भी अशोकन पिलर है यहाँ पे भी अशोकन एक पिलर है तो यह भी आपको याद रखना है इसमें जो लॉयन है उसके जॉज थोड़ा ब्रोकेन है अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा इसके बारे में तो यहाँ पे जो लॉरियन नंदनगड में जो जॉज है लॉयन के वो थोड़ा ब्रोकेन है चीक है ना आपको यहाँ पे राजगरी ही दिख रहा होगा जैसे मगत वाले रीजन में जब राजगरी ही था नीचे देखो लिखा होगा ना जो तो उपर से नीचे पर देख लेज लुमिनी है रामपुर्वा है लॉरियन अंदनगर है देन वेशाली पाटली पुत्र आपको दिख रहा होगा जैसे आपको दिख रहा होगा राजगरी राजगरी जो था वो मगद के लिए और यहां पर आपको यहां पर यहां पर चम्प वाला रीजन दीक्राइब दीख रहा हूगा चम्प इस अनना फेमस पर उल्ड शीटी यह पुरानी सिट्टी हें वहां की है यह एकत्म जो अंग का kingdom आता था ना बीहार स्टेट में अंग अंगास को kingdom था वहाँ उसको अहां पर लाई करता है ठीक है छब्स जो है कर चमपा दो और यहां पर आपको नीचे दिखर रहा है ठीक है ना क्या लिख रहा है इधर साइड जो उडिसा वाला रीजन नहीं है उडिसा वाला रीजन होता है तो तामरे लिप्ती जो दिख रहा होगा तामरे लिप्ती तामरे लिप्ती बेंगॉल का इंशेंट पोर्ट है यह मिदनापुर वाले रीजन में आता है तो तामरे लिप्ती वेस्ट बंगॉल में ही लाई करता है तामर लिपती आपका वेस्ट बंगॉल में लाई करता है और यहाँ पर यह एक इंपोर्टेंट वहाँ पर पोर्ट की तरह काम करता है ठीक है ना फिर आपको यहाँ पर नीचे उसके तोसाली दिख रहा होगा तोसाली दिख रहा है न य यहां पर ही अक्छुलि यह एक जगा है जहां पर कह सकते हैं कि कलिंगा प्रिंस की रिजन था कलिंगा केंग्डम या तो साली या तो यह आपका उरिसा में लाइ करता है दहने हैं आपके धौली यो नीचे लिखा है धौलि भी वह हूं पूर मोनिलथिक पत्थर रेलीट करता है ठीक है नीचे आपका जोगाडा दिख रहा होगा जोगाडा इस अनदर इन उडिसा तो तो शाली धाली जोगाडा इस इन उडिसा देन नीचे आपको दिख रहा है देखो अमरावती अमरावती में आपका क्या है पिलर एडिक्ट और ये major edit है ये रागुडी में then आपको उपर यहाँ पर सन्नती दिख रहा होगा सन्नती, सन्नती में भी आपका major edit है and ये जो है आपका भीमा नदी के किनारे located है, करनाटका में अचली ये लाई करता है पूरा का पूरा जो ये लाई करता है करनाटका में लाई करता है ये भी आपको उपर सन्नती दिख रहा है that is in करनाटका वाला रेजन फिर आपको ये मस्की दिख रहा है नीचे मस्की मस्की is the place जहाँ पर कि अशोका का असली नाम वहाँ पर लिखा गया है मस्की इंस्क्रिप्चिन में अशोका का असली नाम देखने को मिलता है and मस्की में अशोका का नाम अशोका की रूप में लिखा गया है करनाटका में ही लाई करता है that is also in Karnatka ये भी आप यादर हिहें करनाटका में ही लाई करता है और यहाँ पर Su horn Pittsburgh यह आपका इस्टोरिकल प्लेस यह भी आप याद रखेगा तो अब यह सारी चीज़ आपने देख ली यह सब करनाटका वाले प्लेस हो गए सन्नती मस्की आपका सुवर्ण गिरी दन इधर साइड मैंने आपको उडिसा वाले प्लेस बता दे तो शाली धौली जोगाडा तो गिरनार मैंने आपको देख यहां गिरनार देख लो गिरनार भी आपका मेजर एडिक्ट है जो की गुजरात में लोकेटेड है मेजर एडिक्ट जो की गुजरात में लोकेटेड है तामर लिप्ती मैंने बताया आपको पोल्ट टाइप का रीजन था जो की आपका मिदनाप पुर्वेस्ट बंगॉल वाले रिजन में लाई करता है, है न, उपर आपने देखा, साची, साची is in MP मत्रदेश, यह मत्रदेश में, पान गुरारिया, पान गुरारिया भी आपका मत्रदेश में ही है, पान गुरारिया भी आपका इंस्क्रिप्शन है, famous, और वो मत्रदेश में है, बेरट मैंने आपको बता दिया, वो राजस्थान वाले रिजन में लाई करता है, डेली मीरट मैंने आपको बता दिया, कलसी और डेली तो पारा मैंने आपको दिखा दिया, इधर साइड आप देखें, अगर की जो बिहार वाला रिजन है, वहाँ पे आपका, लॉर काफी ज़ादा बहुत ज़ादा famous है और यह दिए गए थे किसको अजीव का सेक्ट को दिए गए अजीव का सेक्ट के नाम पर दिए गए थे दनि इधर आपका news analysis part में देखते हैं क्या important news आट है सबसे पहली जो news आट पेज किया poll bond sale can go ahead supreme court supreme court ने कहा है कि electoral bonds है उनको अभी रोकने से कोई मतलब नहीं निकलेगा before the crucial assemblations उन्होंने ये कहा कि जब 2018 में चल गया कोई दिक्कत नहीं हुई 2019 में आपने ने भी इशूस थे उन सबके counter arguments दिये हैं जो सबसे बड़ा जो इशू बोला गया था वो था anonymity of the buyers में आप खरीदने वालों के जो नाम है वो जाहिर नहीं के जाते they are kept anonymous है ना तो इसके लिए supreme court ने कहा the scheme provides anonymity but ensures that everything happens only through the banking channel उन्होंने कहा कि हाँ anonymity जरूर है लेकिन scheme ये भी make sure करती है कि सबकुछ जो है वो proper banking channels के थूँ ही हो दूसरी चीज़ जो उन्होंने कही वो ये कही कि the corporate houses can finance political parties कई लोगों ने आप बोस किया था कि यार ये तो corporate crony capitalism को बढ़ावा देगा क्योंकि corporate houses जो है वो political parties को finance करते हैं इन्होंने कहा anyone buying the bonds will have to fulfill the KYC norms Supreme Court ने कहा कि जो भी bond खरीदेगा KYC norms तो उसको पूरे करने ही पड़ेंगे जो money वो spend करेगा that will reflect in the expense sheet of the company वो company के expense sheet में दिखाई देगी तो काई को परिशान हो रहा है जो भी होगा देखा जाएगा audit वाले बताएंगे ये वाले बताएंगे वाले बताएंगे then foreign corporate houses can buy bonds and influence the electoral politics तीसरा जो argument था वो गाल था कि foreign corporate houses जो है वो bonds खरीद करके politics को influence कर सकते हैं तो Supreme Court ने कहा कि bonds can be purchased only by a person who is a citizen of India or incorporated or established in India इसलिए इसकी कोई tension ही नहीं है then चौथा argument जो लगा था कि bond bought with a white money can be repurchased with black money है ना लेकिन उनने कहा कि since bonds are not tradable therefore repurchase का सवाल ही नहीं उठता ठीक है ना तो these were the arguments and these were the counter arguments given by the Supreme Court and therefore उन्होंने कहा कि ये भी रोकने का कोई मतलब नहीं है ठीक है ना थोड़ा सा मैं आपको electoral bonds का basic भी दे देता हूँ electoral bond एक financial instrument होता है which is for making donations to political parties political parties को donations के लिए काम करता है then the bonds are issued in multiples of thousand and ten thousand one lakh, ten lakh, one crore without any maximum limit जो bonds है वो एक हजार, दस हजार एक लाग, दस लाग, एक करोर इनके multiples में रहते हैं State Bank of India is authorized to issue and in cash these bonds यह जो bank, कौन सा bank allowed है State Bank of India and they are valid for 15 days from the date of issuance भला, issuance के 15 दिनों की date तक यह valid रहते हैं they are redeemable in the designated account of the registered political party अब जो registered political parties है कि अवल वही allowed है electoral bonds लेने के लिए, यह तो पहले आपको पता ही है दूसरी चीज उनका है कि एक account रहेगा, designated account रहेगा जिसमें कि वो redeem कर सकते है then these bonds are available for purchase by any person who is a citizen of India or incorporated or established in India ठीक है ना, for a period of 10 days each month of January, April July and October January, April, July and October के month में यह 10 दिनों के लिए ही valid रहते हैं खरीदने के लिए, ठीक है ना so these are the things which were regarding the electoral bond बाकी issues मैंने इधर आपको लिखे हुए थे और उसके जो current argument दिये है Supreme Court ने, वही मैंने आपको बता दिये, Supreme Court backs Tata Sun, set aside NCLAT order on mystery तो NCLAT आने की जो National Company Law Appellate Tribunal ने order दिया था कि हाँ भाई Cyrus मिस्त्री जो था उसका rightful claim था Tata Suns में अनौल, तो उसको हटाते हो set aside करते हो, Supreme Court ने आगे move करते हैं, देखते हैं क्या important news items जिनके बारे मुको discuss करना है तो you can move with me आगे आप मेरे साथ move करिए देखते हैं क्या है, यहाँ पर Reconstituted as Advisory Council Host First Meeting on the MPD 2041 तो यहाँ पर DDA यनि की डेली Development Authority जो है उसकी पहली Meeting constitute की गई थी Master Plan for Delhi MPD याने की Master Plan for Delhi 2041 सबस्ता Master Plan for Delhi 2041 की Meeting की गई थी और इस Meeting को Chair कौन किया था डेखमा जार याद रखेगा डेली डेगलप्मेंट अथॉररिटी का जो चिएर्मैन होता है वो लेफ्टनेंट गवरनर होता है अब जो आभी रेसेंटल लिडेरी उनेचिल कैपिलिटरी वाले के लिए बिल पास हुआ है उससे जो आपके लेफ्टनेंट गवरनर so much power है ना तो अब देखना पड़ेगा कि इसमें क्या होता है अगली जो न्यूस है वो है Supreme Court extends status quo on Yamuna water supply Supreme Court ने क्या बोला है It has ordered the states of Haryana in Punjab and Bhakra Bias Management Board to maintain status quo in the supply of water to Delhi till April 6, April तक उन्होंने का है कि Haryana Punjab जो है and Bhakra Bias Management Board जो है वो जो supply है वो maintain रखेंगी status quo में जैसा पहले चल रहा था वैसे चलता रहेगा till April 6, छी कहा है ना थोड़ा सा मैं आपको ये भी बता दूँ कि Yamuna के बारे में Yamuna actually Yamunotri which is the northern north of Haridwar in the Himalayan mountains is the source of Yamuna Yamuna का जो source है वो कहां पर है? Yamunotri में है the river Yamuna is a major tributary of river Ganga आपसा को पता होना चाहिए river Ganga के एक major tributary है है ना and right wing tributary वैसे ये भी आपको पता होना चाहिए right wing tributary है and ये जो Yamunotri है it originates from Yamuna जो है it originates from originates from Yamunotri glacier near Bandar Pooch peaks तो यहाँ पर Bandar Pooch peaks है और Yamunotri glacier में वहीं से originate करती है and ये मसूरी range जो Lower Himalya's की मसूरी range है वहाँ से originate करती है मसूरी range of the Lower Himalya's से rise करती है जेगे न it is said that a temple of Yamunotri was built by Maharani Gularia of Jaipur तो Maharani Gularia of Jaipur जो है उन्होंने यहाँ कि Yamunotri temple बनवाया था and it was constructed in the last decade of the 19th century last decade था 19th century का नहने कि 1890s में उन्होंने यह बनवाया था and in 1923 this was destroyed and only the idols were left तो ये temple जो बनवाया था Maharani Gularia ने वो इस्ट्वाय हो गया था और के वहाँ टेमपल के idol बचे हुए थे and it was rebuilt it was one second damage in 1982 यहाँ पर एक hot water pool है ये मunotri में जिसका यूज के जाता है for preparation of the Prasad यहाँ पर Prasad बनता है that is formed from the hot water pool यहाँ पर है hot water pool सही बनता है इसकी जो सबसे बड़ी tributary है Yamuna की वो है Tones Tones is the largest tributary of Yamuna ठीक है न? और दूसरी tributaries include करते है Giri Giri है जो की Hinden River है Betwa है Dhasan है Kane है Sindh है Kane, Sindh, Dhasan, Betwa Hinden, Giri और आपका Tones These are the tributaries of Yamuna I hope you got clarity regarding the basics of Yamuna also आगे move करते हैं देखते हैं और क्या important news item से जिनके बार हमको देखना है You can move again with me देखते हैं आगे Editorial में आते हैं आज जो editorial हम डिसकस करेंगे इस paper का वो है Dormant Parliament Fading Business तो यहाँ पर दिखाएगा कि parliamentary processes है वो किस तरीके से wash out होती जा रही है जैसे time pass होता जा रहा है कि जितने भी important parliamentary steps थे जितने भी important parliamentary provisions थे उनकी value किस तरीके से घटती जा रही है सबसे पहले author ने का कि the budget session of the parliament ended on Thursday two weeks ahead of the original plan मतलब कि budget session का जो original plan था वो भी 14 दिन बाद बंद होने का था लेकिन 14 दिन पहले ही budget session खतम हो गया as a result of this यह सारी जो पहले पहले जब खतम कर रहे है sessions को it was that this लोकसभा of 2021 जो इस साल का year था it has a setting for nearly 34 days राजसभा की जो sitting हो कि वह 33 days थी these were the lowest ever यह आभी तक की सबसे कम sitting रही है लोकसभा की चीगे न इसके अलावा आगे अपन ना कर देखे तो सबसे जो major issues है जो parliamentary functioning में जो major issues है वो कौन-कौन से हम आता दो पहला जो issue है वो है no bill scrutiny सबसे पहले तो उनका कहना है कि bills की scrutiny होना बंद हो गया है and important development this session has seen is the absence of careful scrutiny office and recently कई दिनों से यह ऐसे allegation लग रहा है कि जो prison government है यह scrutiny नहीं कर रही है bills की यानि की बहुत कम bills ऐसे होते हैं जो properly assess कि जाते हैं बहुत कम rare ऐसे bills होते हैं जिनको कि आप standing committee के पास refer करते हैं अच्छली में जब आप लक्षमी कांधिया की जीवी किताब में पढ़ते हो कि क्या process है bill को pass होने के लिए तो उसमें एक step आपने ये भी पढ़ा होगा कि ये bill जो आता है वो एक committee के पास जाता है न तो अगर आप देखो तो इस session में 13 bill introduced हुए and not even one of them was referred to a parliamentary committee for examination तेरा bill बनाये गए तेरा bills में से एक भी बिल ऐसा नहीं था जो कि parliamentary committee के पास जाए for examination purpose छेका न दूसरी चीज जैसे कि कुछ bills के मैं बताऊं तो insurance amendment bill 2021 का था जिसने की increase की the limit of foreign direct investment in insurance sector from 49% to 74% foreign direct investment को 49% से बढ़ा करके 74% करने के लिए आपका ये insurance amendment bill 2021 आया था ठीक है न ये सब आया लेकिन इसके में भी introduction हुआ passing दोनों houses में bill पास कर दिये गा है बिना किसी discussion के ठीक है न कुछ-कुछ bill तो ऐसा हुआ है कि voice vote से ही पास कर दिये गा है National Bank for Financing Infrastructure and Development and ABFID याने कि National Bank for Financing Infrastructure and Development जिसने की एक नया Infrastructure Financial Institution DFIE याने कि जिसको बुलता है Development Financial Infrastructure को बनाया गया है वो bill भी उन्होंने तुरंट पास कर दिया within 3 days of introduction इंडर्यूस हुआ और 3 दिरों के अंदर वो bill पास कर दिया गया दूसरा जो major issue है वो है consulting house panels जो house panels से consult होने का जो काम था वो बिल्कुल एक तरीकी से बंद हो गया है अगर आप देखें कि 2004 से 2009 की बीच में लगबग 60 to 70% याने कि the percentage of bills referred to committees were 60 to 71% 2004 से 2009 के period की बीच में लगबग 60 से 70% जो bills थे वो committees को refer करते किये जाते थे अगर हम अभी यह देखें 15th लोग सभा और 16th लोग सभा में तो 27% और 11% हो के रखे रहे चुका है current में तो 11% bills ही है जो की refer 60-70% जहां refer किये जाते थे आज हो के वल महस 11% से 27% की बीच में refer किये जाते हैं ठीक है ना parliamentary committees बहुत अच्छा role play करते हैं जाएंगे ही नहीं तो इसमें parliamentary committees अपना input कैसे देगी और ये लोग इधने confidence में हैं कि जो भी bill लिखा जा रहा है वो पत्थर की लकीर है वो भगवान ने लिखा है वो बिल्कुल सही है कि उस bill को refer नहीं किया जाता तो ये भी एक बड़ी बात है then money bill classification जो अगला इशू है वो ये है कि बिल्स को जो है वो money bill के नाम में पास कर दिया जाता है money bill से पास करने का अताथ पर रहे है कि money bills के नाम पर बिलाएगा तो राजसभा उसको stop नहीं कर सकती राजसभा उसको रोक नहीं लगा सकती है ठीकर ना इसलिए कई बिल्स को जैसे आधार मिली तो था वो money bill के रूप में पास किया गया फिर एक और इशू यह है कि finance bill के नतरगत कई बार ऐसे provisions डाल दिये जाते है जो कि उससे related नहीं होते फार इसमावल finance bill के नतरगत आपने unconnected item tribunal की restructuring डाल दी finance bill 2017 जब आया तो उसमें आपने tribunals की restructuring को डाल दिया अब भाई tribunals की restructuring finance bill में क्यों डाल रहे हो तो इसका reason यहीं है कि इसको रोक ना पाएं लोग और इसको बहुत आसानी तरीके से निकाल दिया जाए then finance bill में ही electoral bonds डाल दिये थे आपने foreign contributions act कुछ के अंदर के डाल दिया ठीक है ना उसका amendment डाल दिये तो यह सारी चीज़े जो है यह थोड़ा कहीं न कहीं जो मलब की तरीका है to escape the process जो scrutiny की process है उसको escape करने के लिए कि भाई अगर दूसरे house में यह money bill की तरह गया तो वह discuss भी नहीं कर पाएंगे तो अगर लेकिन simple bill की तरह गया तो वह जाएंगे रोग भी सकते हैं ठीक है ना so finance bill has made major amendments to the life insurance corporation act 1956 बहुत सारी चीज़े हैं जो की इस तरीके से back door channel से की जा रही है इस के approved channel से की जा रही है ठीक है ना author यह सब चीज़ें हमें बताई है आगे देखे तो during this session the union budget was presented, discussed and passed the constitution requires the log sabha to approve the expenditure budget of each department and ministry आप देखो जो constitution है वो बता बोलता है log sabha को कि आप each expenditure should be approved log sabha should approve the expenditure budget of each department and ministry now the log sabha has listed the budget of just five ministries for detailed discussion and discussed only three of these and 76% of the total budget was approved without any discussion मला अगर budget का हम देखे तो 76% 76% of the budget was approved without any discussion के विल 24% budget पे discussion हुआ and 76% पे नहीं हुआ अब यह ऐसा नहीं कि यह सिर्फ अभी हो रहा है यह पिछले 15 साल से हो रहा के 2007-8 से यह चीज़ हो रही है और इसके लाप ऑथर ने कहा है कि एक जो और major issue है जो इस बार देखा जा रहा है वह है the missing deputy speaker deputy speaker की post दिखा लिए यह कि constitution में article 93 में लिखा गया है यह house of people sell as soon as may be choose two members of the house to be respectively the speaker and deputy speaker article 93 constitution का बोलता है कि जितना जल्दी हो सके speaker और deputy speaker का appointment किया जाना चाहिए लेकिन इस बार की अभी लोगसभा में दिक्कत यह कि आपका deputy speaker ही नहीं है न और यह एक important issue है जो कि यहाँ पर arise होता है ठीक है आगे अगर हम देखें तो यहाँ पर है issue अगला जो है कि no confidence motion could be moved यहाँ यहाँ पर कुछ चीज़े और बतारो कि parliamentary process को अगर आप parliamentary process में scrutiny को हटा देंगे तो Parliament के जो दोनों house है Parliament की जो overall working है functioning है तो कोई मतलब नहीं रह जाएगा इसी लिए सबसे important जो चीज़ है वो यह है कि parliamentary scrutiny होती रहे और bills तभी का कोई मतलब रह जाएगा और यह पूरी एक कर देखा तो अगर अगर आप पिछले दो सालों में देखे तो चौथा election जो कि conduct किया गया है वहाँ पर कोई single ऐसी पार्टी बनी नहीं पारे जो की full majority ले लिखुद पार्टी है लिखुद पार्टी है जिसके नेतन्याहू head है उनको सबसे जादा seats मिली है लेकिन बहुत ज कि आगे देखते हैं थोड़ा समय आपको बता दिया था यहां पर और इंपॉर्टन यूजर टाम है लेट्स मूव अहेट यहां पर आपको दिख रहा होगा वेर हंगर ट्रम्प पॉलिटिक्स विद बेसिक सर्वाइबर ले अट स्टेक डवलनेरेबल साबर ट्राइब साबर साबर कम्यूनिटी जो है साबर कम्यूनिटी यात कि विस्ट बिंगॉण इजार खन रीजन वह इन डियार पीवीटिजन यहां पर देखेंगे यह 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 जो हे सावर सावर साओर विईर्वानिस यह क्या आपका पी यी टिज सिर्धिट यह पूलरी वीटेविल ट्रैवल ग्रुपस्ट अंट है यह प्रेयल स्थाव्र्वानिस यह मुस्ट जू मलत कहने चीए कि जो बहुत जादा रिस्क में रहरे tribal communities को represent करते हैं जहां पे बहुत lower level of development है बहुत lower level of education है वहाँ पे जहां पे कि इनके पास basic survival के लिए जो main income होनी चाहिए वो भी नहीं लाई करती है तो यह वो communities है जो पुरेस्ट और पुर कहना चाहिए दे यानिकी primitive of the primitive tribes है इस बहुत पुराइन tribes है तो यह कह पूछा हुआ है कि इसकी लिस्ट मैंने डाल दी थी वैसे आप लोग ने देखा जो लोग ऐसे एक्चली revision group में होंगे उनको पता होगा कि मैंने revision group में डाली थी मैं इसको overall भी डाल दूंगा वैसे तो 75 के करीब इनके numbers है आप देख लीजेगा वो लिस्ट पढ़ लीजे government of इंडिया ने निकाला हुआ है और पीवीटी जी बहुत फेमस है हर साल question कहीं नहीं पूछा जाता है ठीक है इनके बारे मता रहा है कि बहुंद की को आज कोई guarantee नहीं कोई खाने के नहीं तो election में क्या करेंगा election में इन सब चीज़ों में तो तब काम होगा ना यार जब आप और जूँंख में जी ना जली करेंगें और इंडिया एंट्रेड्ड पॉलिसीवॉरम के थूस इंगेजमेंट करेंगे ये ये-उएस इंडिया ट्रेड पॉलिसीवॉरम के थूर्य औरू की इन आफ्यर्स बता जेता हूं इंडिया जैसे इंडिया का GSP Generalized System of Preference Generalized System of Preference यहां से जो हमको हटाया गया है इसके कारण हमको थोड़ा ज्यादा पैसा लग रहा है और हमारे प्रोडट्स वहां पर क्या हो रहा है ज्यादा महग हो रहा है इसलिए competitive नहीं रहे जा पा रहे है तो GSP Generalized System of Preference से एक इशू हो गया दूसरा इशू जो मुझे याद आ रहा है वो यह है S400 डील करें सैंक्शन का जो हमारे पास इशू है कि हम हमको मना कर दिया गया है रशिया के साथ डील करने से अब वहां का जो triumph defense system S400 है वो हमको चाहिए ठीक है न हमको चाहिए तो हमको इससे बात करने पड़ेगी USA से कि अगर आप हमारे पास sanctions ना लगाए तो हम ले पाए इसके लावा इरान से oil लेने के लिए मुझे लगता है इसको बात कर लेनी चाहिए यह इरान से oil हमको divers बना देगा काम काफी जाता किया हुआ है कई बार departments में आती रहती है की query होती है तो आर्टी आई को क्या होता है कि जब आर्टी आई फाइल करते हैं लोग तो उसमें proper stamp और यह सब चीज़े देखी जाती है लेकिन यहाँ पर और इन में से किसी भी reason के current उसको मलब कि RTA को reject किया जा सकते है मलब suppose अगर proper stamp नहीं है तो उसको reject किया जा सकता है proper अगर question नहीं पूछागा है जैसे बहुत particular question अगर नहीं पूछागा है तो भी उसको reject कर देते है कही बार लोग यह बोल देते हैं कि यहाँ पर proper specific question नहीं और RTA लगाते से हमें आपको धिहान देना है कि बहुत जादा specific होना चाहिए मनलब आपको यह भी बताना पड़ता है कि किस mode में आपको जानकारी जाहिए मनलब कि अगर आप आटे की rules पढ़ें तो इसमें लिखा हो है proper कि आपको किस mode में चाहिए इमेल के थ्रू चाहिए फोटो कॉपी के थ्रू चाहिए कि आपको pen drive में चाहिए information किस page की information चाहिए क्या चीज की कौन सा document है आपको प्रॉपर बताना पड़ेगा कि कौन सा document आपको चाहिए न तो यह कुछ चीजें हैं जो आपको धियान में रखनी पड़ते हैं दरवाज आपकी RTA reject हो जाती यहां पर आथर नेगा है कि यहां पर जो rejection हुआ है बहुत सारा वो कोई valid reason के बिना हुआ हुआ है तो यह उन्होंने this is as per the report and कुछ कुछ रीजन जीसे आप लिखे RTA Act आपको पता ही कि RTA Act क्या करता है कि RTA request आप कर सकते हैं बहुत सारी information आप ले सकते हैं यहां पर आपको देखो copyright, sovereignty, security, intelligence matter इनको छोड़ दो कर आप है ना कुछ चीज़ें आप नहीं ले सकते हैं जैसे कि आर्टिकल 8 से section 8 में आती है इसे मैं आर्टिक के बारे में बताता हूँ section 2 जो है वो right to information के बारे में बताता है that is the right to information accessible under the act which is held or any other control of any public authority तो उसमें public authority की जो भी information है वो आप ले सकते हैं actually public authorities की जो भी information आप ले सकते हैं Supreme Court का जो Chief Justice है वो भी कहना चाहिए कि आपका RTA के अंदर गता आता है यह Supreme Court ने खुद ऐसी चीज़ बोली है section 4 आप देखे तो RTA act requires Suomo to disclosure of information section 4 तो यह कहता है कि जो companies है जो departments है उनको स्वता ही information को west side में डाल देना चाहिए section 8-1 जो है it exemptions बताता कि कौन-कौन से case में आपको information नहीं provide करनी है section 8-2 जो है वो provides for the disclosure of information exempted under official secret act 1923 if larger public interest is served तो अगर official secret act 1923 के अंदर कोई चीज मना है लेकिन उसको बताने से एक बहुत बड़ा public का काम हो जाएगा तो फिर आपको वो बतानी है और अगर आपने किसी ने आर्टेई लगाई है तो उसको 30 दिनों के अंदर का तो डेटा देना जरूरी है ठीक है ना 30 दिनों के अंदर और अगर life and liberty खत्रे में है तो 48 hours के अंदर यह भी आपको बताता हूं देखो दो तरीके सोता है एक्चुली हर डेपार्टमेंट में वहाँ पर एक पी आईओ रहता है पब्लिक इंफर्मेशन ओफिसर लोग सूचना अधिकारी इसको बोलते है हिंदी में तो पब्लिक इंफर्मेशन ओफिसर क्या करता है कि उसको 30 दिनों के अंदर इंफर्मेशन देनी है लेकिन अगर life लिबर्टी से जुड़ी कोई घटना है कोई इंफर्मेशन है तो फिर 48-48 आर्स के अंतर का तो जानकारी देनी पड़ेगी ठीक है न तो यह भी एक लौ है जो कि आपको पता होना जीए तो यहाँ पर देखलो डिनायल कौन सी मिनिस्ट्री सबसे दिख किया है होम मिनिस्ट एकी पर्सेंट ने बीस पर्सेंट फिनांस मिनिस्ट्री 12 पर्सेंट फिर यह सारे अलग-अलग मिनिस्ट्री से जो कि राइट इफर्मेशन में डिनाय रिख और तो यहां पे बीजिंग जहसें सैंक्शन लगाया बिटन्स की ओपर यहां लगाया कि यूगे ने जॉइन कि accused of human rights abuses तो यहाँ पर क्या है चाइनीज के उपर ये accusation लगता रहता है कि उन्होंने उईघूर Muslim minority का जो कि Xinjiang region में रह रहा है उनका persecution किया है उईघूर कौन है एक Muslim minority है Turkish Muslim minority group है जो कि Xinjiang region में रह रहा है Xinjiang region जो आपका बिल्कुल West वाले पार्ट में नॉर्थ वेस्ट वाले region में लाई करता है Xinjiang province आपका नॉर्थ वेस्ट region में लाई करता है चाइना के अगर आप देखें मैं तो तो वहाँ पर उईघूर Muslim community रहती है और उसका उपर इनके उपर allegation लगा है कि इनकों करते है UK ने जॉइन किया है European Union countries को और कहा कि हाँ आप करते है इस करण से Chinese जो है जो बीजिंग उसने ब्रिटिंज को वहाँ पर sanctions लगाए है उनके उपर ठीक है ना that is the thing आपको याद रखनी है आगे देखते है देखते है और क्या इंपॉर्टन न्यूज आइटम है जापान टू फंड अंडमान नी को बार Metro Expansion याब यहाँ पर जापान जो है वो फंड करेगा अंडमान नी को बार Metro Expansion को in the first ever official development assistance first ever official development assistance इसको बोलते है ODA in the first official development assistance ODA project in अंडमान नी को बार जापान has approved grant aid worth 4.02 billion yen यानि कि 4.02 billion yen यानि कि 265 को रोड दिया जाएगा by the Japan to fund the अंडमान नी को बार Metro Line ठीक है ना to improve the power supply of the islands यहाँ पर अंडमान नी को बार की जो power supply उसको भी इंप्रूफ किया जाएगा and stressing the strategic geopolitical location of the island for open Indo-Pacific अनला उनने यह भी कहा है कि actually इंडो-Pacific के लिए काफी strategic location पर है अंडमान नी को बार and यहाँ पर development काफी जादा होना चाहिए है ना तो इसकारण से इसको याद रखना आपको ठीक है दिस इस फर्स्ट एवर ODA project पहला ODA project है अंडमान नी को बार रिजन के लिए आने की official development assistance project है अंडमान नी को बार के लिए इसके लाबा humanitarian assistance तो होता रहता लेकिन यह official इस ते कहना चाहिए कि development assistance project है ठीक है and due to its geopolitical location अडमान प्लेज़ाइड प्लेज़ा रोल इन शेर्ड विजन ओफ open free and inclusive इंडो-पैसिफिक तो open free and inclusive इंडो-पैसिफिक में काफी important role play करता है और यहां पर मेर्टर प्लेट्स चलेंगा तो these are the things which were there and यहां देखेगा जापान इसको fund करने वाला है ठीक है न move health to concurrent list अब यहां पर जो N.K. Singh है जो कि 15th finance commission के head भी थे उनका यह कहना है कि एक तो healthcare का spending है उसको कम से कम 2.5% of GDP में कर दो पहला जो इनका suggestion है कि 2.5% of GDP से कम होना है नीचे health का health में spending है दूसरा DFI जो आप बना रहे है development finance institution बना रहे है उसको set up करो है न और तीसरा जो इनका suggestion है कि health को concurrent list में डाल दो ठीक है न हेल्थ को किस में डाल दो concurrent list में डाल दो and GDP के spend 22.5% कर दो 2.5% health में कर दो by 2025 ठीक है न है 2025 उन्होंने का है और actually एक summit हो रहा था जिसको nat health summit बोलते है nat health summit को यह head कर रहे तो उसमें इन्होंने कि सारी चीजे कही है अब यहां पर क्या फाइदा होगा हम देख लेते हैं इसको इन्होंने यह का कि primary health care should be the fundamental commitment of all the states in particular and should be allocated at least two-third of such spending उन्होंने यह का है कि primary health care जो है वो काफी important एक role play करता है health sector में तो जो जितनी भी spending आप health sector में कर रहे है उसकी two-third तो आपको primary health care में करनी जाए फिर उन्होंने का है कि आप health को concurrent list में लाओ तो इससे क्या अगा center को ज्यादा flexibility मिलेगी to enact regulatory changes and reinforce the obligations to all the stakeholders उन्होंके पास ज्यादा power भी रहेगी कि वो काफी ज्यादा अपने reinforce भी कर सकते हैं changes भी कर सकते हैं ठीक है न और उन्होंने यह भी कहा कि DFI को आप set up करो DFI set up करना भी ज़रूर ही also emphasize the importance of universalizing the health care insurance उन्होंने का कि health care insurance को universalize करो और ऐसा न आ रहे कि कोई section है जो की बचा रहे गया और वो cover नहीं हो पाए तो ऐसा भी ना insurance अब करो 100% universalization होना चाहिए कल का match देखा आपने अगर तो बहुत सही किया बहुत तगड़ा मैस था लेकिन result हमारे favor में नहीं था ठीक है कोई भी फिर क्या ही बोले वो तो बोलता है आदमी कि में the best team wins लेकिन हम तो चाहते हैं कि इंडिया जीते हर बार सतकोशिया जो है वो कहां पर है वो डिसा में है याद रखेगा सुगारू स्ट्रेट कहां पर है तुसी आउ जापान एन पैसिफेकोशियन वो इन फॉलिंगा रिलिजिबल पोस्टल बालत इसमें आंसर होगा तो थी और फॉर तो थी और फॉर तो थी और वीडियो प्लीज दो लेक्शन सब्स्क्राइब कीप लविंग एस कीप शिरिंग एस थैंक यह थैंक यह थैं